नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, स्वयं शनिदेव लिख रहे हैं आपका भूत भविष्य और वर्तमान। जी हाँ मित्रों, दिनांक 14 मई से लेकर 20 मई तक, यानी कि इन सात दिनों में जो घटनाएं होगी उसे आप सहन नहीं कर पाएंगे। मित्रों, कर्मों के देवता स्वयं शनिदेव अब आपकी राशि पर विराजमान होने वाले हैं। अब आपकी राशि में होगा बड़ा उलटफेर। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। यह जो सात दिन रहेंगे, यह सात दिन व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार रहेंगे, क्या सावधानियां आपको बरतनी है और क्या खुशखबरियां आपका इंतजार कर रही है, इस वीडियो में यही सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मित्रों, जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी। मित्रों, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा और आपसे हाथ जोड़कर विनम्र अनुरोध करते हैं कि इस वीडियो को बीच में बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। तो चलिए अब आपका कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले सात दिनों के एक विशेष समय अंतराल की ओर। तो मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यह जो समय रहेगा, यह समय थोड़ा सा व्यवस्थापूर्ण बना रहेगा और आपको अपनी मेहनत के उचित परिणाम भी मिलेंगे। यानी कि जो मेहनत आपने भूतकाल में की थी, उस मेहनत के परिणाम अब आपको वर्तमान में दिखेंगे, परंतु इसके लिए आपको कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा, आपको कार्य तो करना ही पड़ेंगे। अपनी ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करिए, क्योंकि आप ऊर्जा से परिपूर्ण हो रहे हैं। भूमि अथवा वाहन से संबंधित आपका कोई काम भी हो सकता है। वहीं ध्यान रखिएगा मित्रों कि भविष्य को लेकर चिंता करना बिल्कुल व्यर्थ है। वर्तमान स्थिति पर ही अपना ध्यान केंद्रित रखें और अपनी चीजों को संभाल कर रखें, क्योंकि खोने या चोरी होने के योग बन रहे हैं। और विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस रहने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका ध्यान भटक रहा है। इस समय कार्य क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति रखना जरूरी है, क्योंकि अधीनस्थ कर्मचारियों के बीच कुछ कहा सुनी हो सकती है अथवा कोई इंक्वायरी भी बैठ सकती है। तो मीडिया या फोन द्वारा बड़ा ऑर्डर मिलने की उम्मीद है, इसलिए अपने संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करने में ध्यान लगाएं।
मित्रों, ध्यान रखिएगा कि पति पत्नी का एक दूसरे पर विश्वास संबंधों को मजबूत रखेगा, क्योंकि विश्वास पर ही रिश्ते टिके रहते हैं। प्रेम प्रसंगों में भी नजदीकियां बढ़ेगी और समय की गति जो रहेगी वह आप ही के पक्ष में बेहतरीन तरीके से रहेगी। केवल अपनी ऊर्जा और कार्य क्षमता का भरपूर सदुपयोग करें। जितनी आपकी क्षमता है, जितनी मेहनत आप करें, कुछ समय से आप जिन कार्यों के लिए प्रयास कर रहे थे, आपको अपनी मेहनत के अनुरूप शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। कोई पेमेंट करने की वजह से मन परेशान रहेगा, लेकिन कभी-कभी आपकी शंकालु प्रवृत्ति दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन सकती है। इसलिए अपने विचारों में थोड़ा सा लचीलापन बनाकर रखें और युवा वर्ग व्यर्थ की गतिविधियों में अपना समय बिल्कुल भी खराब ना करें। मित्रों, आपको बता दें कि बाहरी स्रोतों से संपर्क बनेंगे जो कि लाभदायक भी रहेंगे और व्यवसायिक पार्टियों के ऑर्डर समय पर पूरे हो जाएंगे। अपनी योजनाओं को गुप्त रखें क्योंकि लीक हो सकती है और सरकारी सेवारत लोग किसी भी तरह के गैर कानूनी कार्यों में रुचि ना लें। मित्रों, पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति विश्वास संबंधों को मजबूत बनाए रखेगा और लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर भी आप जरूर जाएं और स्वभाव में चिड़चिड़ापन और थकान जैसी स्थिति महसूस होगी, तो काम के साथ अब आराम भी लेने की आवश्यकता है और बाहरी गतिविधियों पर ज़्यादा ध्यान दें तथा योजनाबद्ध तरीकों से कार्यों को संपन्न करें। मित्रों, मन मुताबिक फल मिलने से मन में खुशी रहेगी और आय के साधन भी प्रबल होंगे। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन इस खुशखबरी के जरिए आप जीवन में कोई बड़ा कार्य करेंगे और आगे बढ़ेंगे और आलस की वजह से कुछ ऐसी उपलब्धियां होगी जो आपके हाथ से निकल सकती है। साथ ही मन में अकारण ही गुस्सा व चिड़चिड़ापन महसूस होगा। मित्रों, घर में जो सुधार की योजनाएं बन रही थी उन्हें क्रियान्वित करने से पहले बजट का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। जब तक बजट सही से नहीं बनेगा, कार्य सही से नहीं बनेंगे और कार्यों के बीच में यदि कोई रुकावट आई तो फिर वह कार्य आपको शुरू से करना पड़ सकता है। इस समय व्यवसाय संबंधित किसी भी कार्य में दूसरों पर भरोसा ना करें तथा अपनी योग्यता पर ही विश्वास रखें और मशीनरी आदि से जुड़े व्यवसाय में लाभदायक अनुबंध प्राप्त होंगे और ऑफिस में किसी उच्च अधिकारी के साथ वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है।
मित्रों, जीवन साथी व परिवार के साथ संबंध मधुर रहेंगे। अपने व्यक्तिगत निर्णय में जीवन साथी का भी परामर्श अवश्य लें और ध्यान रखिएगा कि अपनी दिनचर्या और कार्य प्रणाली में किए गए परिवर्तन आपके लिए सकारात्मक और लाभदायक साबित होंगे। और प्रॉपर्टी संबंधित लेन देन के कार्यों में फायदेमंद डील हो सकती है और आर्थिक गतिविधियों पर विशेष ध्यान दें क्योंकि समय बहुत ही अनुकूल है। कुछ पुरानी नकारात्मक बातें वर्तमान पर हावी होने से संबंधों में खटास आ सकती है। अपनी भावनाओं पर काबू रखना जरूरी है, इसलिए अपने विचारों पर मनन करते रहें। और विद्यार्थी मौज मस्ती की वजह से अपने पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे, तो थोड़ा सा ध्यान अपनी पढ़ाई के प्रति लगाएं और व्यवसायिक कार्यों में किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, क्योंकि आपको कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने में परेशानी होगी। और सरकारी सेवारत व्यक्तियों को काम की अधिकता की वजह से ओवर टाइम भी करना पड़ सकता है। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यदि घर में कुछ नवीनीकरण या साज सज्जा को लेकर पहले के समय में कुछ विचार विमर्श हुआ था तो उस विचार विमर्श को अब अमल में लाने की आवश्यकता होगी। पारिवारिक सदस्यों में उत्साह का माहौल रहे और कोई भी काम करने से पहले उस पर बजट अवश्य बनाएं तो आर्थिक दिक्कतों से आप बच पाएंगे। जी हाँ, और जब बजट में रहकर कोई योजना बनेगी तो फिर उस योजना में किसी भी प्रकार की रुकावट नहीं आएगी। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, थोड़ा सा संयम बरतना है, क्योंकि किसी पड़ोसी अथवा बाहरी व्यक्ति के साथ कहा सुने की स्थिति बनने से गुस्सा और तनाव हावी रहेंगे। कोई भी कार्य अपनी निगरानी में अवश्य रखें, क्योंकि चोरी होने या किसी तरह के नुकसान होने की संभावना लग रही है। मन में आर्थिक स्थिति को लेकर कुछ भय जैसी स्थिति रहेगी और कार्य क्षेत्र में आपको बहुत अधिक व्यवस्था बनी रहेगी। कर्मचारियों में काम लेते समय पूरा ध्यान रखें, आप क्या काम उन्हें सौंप रहे हैं, कैसी किस तरह से कैसी परिस्थिति वाले कार्यों को आप दे रहे हैं, क्योंकि होगा यह कि जरा सी भी लापरवाही बड़ा नुकसान दे सकती है। साथ ही किसी सहयोगी का नकारात्मक रवैया भी परेशान करेगा। ऑफिस में चल रहा प्रोजेक्ट पूरा होने से आपको राहत मिलेगी और अपने स्वभाव को संतुलित रखें मित्रों, क्योंकि आपकी वजह से पारिवारिक व्यक्तियों में तनाव उत्पन्न हो सकता है। प्रेम संबंधों में मधुरता बनी रहेगी और तनाव का प्रभाव आपकी पाचन क्रिया पर पड़ेगा। तो हेल्दी खान पान ले और तनाव मुक्त होने के लिए योगा का सहारा ले। कुछ नई जिम्मेदारियां आपके ऊपर आएगी। कुछ नए कार्य आपको सौंपे जाएंगे तो अत्यधिक कार्यभार भी रहेगा, इसलिए आराम और मौज मस्ती पर ध्यान ना देकर काम पर ध्यान एकाग्र करें, क्योंकि जल्दी ही इसके आपको शुभ फल प्राप्त होंगे और कोई लाभदायक नज़दीकी यात्रा भी संभव है। यह भी ध्यान रखें कि ज़्यादा सोच विचार करने में कुछ उपलब्धियां हाथ से निकल सकती है। साथ ही बाहरी व्यक्तियों की बातों में ना आकर अपने निर्णय को प्राथमिकता दें। पैसे और समय की बर्बादी से बचने के लिए किसी भी तरह की यात्रा को स्थगित रखना और करना ही उचित है। मित्रों, कारोबार संबंधित सभी गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी। कंसल्टेंसी, कमीशन आदि से संबंधित व्यवसाय लाभदायक स्थिति में रहेंगे। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपने किसी टारगेट को पूरा करने से मान सम्मान व तरक्की मिलने की संभावना है और जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।